Hapur पहुंचे कल्कि पीठाधीश्वर एवं कांग्रेस के वरिष्ठ नेता आचार्य प्रमोद कृष्णम ने अपना बड़ा बयान दिया है। उन्होंने कहा कि मध्य प्रदेश में अगर कांग्रेस हारी तो इसकी जिम्मेदारी अखिलेश यादव की होगी। अखिलेश यादव को तय करना है कि उनकी नंबर 1 दुश्मन भाजपा है या कांग्रेस।
वार्ता का क्या उद्देश्य है पूरा इसका?
देखिए, देश के हालात बहुत ख़राब हैं और जब से ये देश आज़ाद हुआ है तब से लेके आज तक ऐसे हालात नहीं देखे गए कि जिधर देखते हैं उधर नफ़रत का दौर है। आदमी आदमी से, इंसान इंसान से मोहब्बत करता था, लेकिन सामाजिक समरसता के ताने बाने में एक बहुत बड़ी दरार आई है, बहुत बड़ा संकट उत्पन्न हो रहा है। राजनीतिक लोग अपने अपने फ़ायदे के लिए समाज को तोड़ना चाहते हैं। कुछ पार्टियां हैं जो धर्म के नाम पे देश का विभाजन करना चाहती हैं और कुछ हैं जो जातियों के नाम पे देश को तोड़ना चाहते हैं। विभाजन विभाजन है, धर्म के नाम पर ये देश एक विभाजन देख चुका है और भारत के विभाजन की वो विभीषिका का जख्म आज तक हमारी आत्मा पे लगा हुआ है। अब इस देश का और विभाजन नहीं होना चाहिए। मैं सभी राजनीतिक पार्टियों से, राजनीतिक दलों से ये अपील करना चाहता हूँ, तमाम देश के बड़े नेताओं से, उत्तर प्रदेश के नेताओं से, उत्तर प्रदेश की हुकूमत से, देश के नेताओं से, देश की हुकूमत से कि सियासत छोटी है, देश बड़ा है। देश रहेगा तभी राजनीति रहेगी, तभी सत्ता रहेगी, तभी ये लोकतंत्र रहेगा। चुनाव आते जाते रहेंगे, सरकारें बनती और बिगड़ती रहेंगी, लेकिन देश का नुकसान नहीं होना चाहिए। हुकूमत का फर्ज बनता है, सरकार का कर्तव्य बनता है कि वो देश में सबसे पहले शांति कायम करे। देश में अमन रहना चाहिए, मोहब्बत रहनी चाहिए।
आने वाले जो लोकसभा चुनाव हैं, आपको क्या लगता है क्या स्थिति रहेगी आने वाले लोकसभा चुनाव में?
2024 में जो चुनाव होने जा रहा है वो मुद्दों से ज़्यादा चेहरों का चुनाव है। भारतीय जनता पार्टी के पास एक बहुत ताकतवर और बहुत ही पॉपुलर नेता नरेंद्र मोदी।